Hello everyone, welcome to studyrapid. Study rapid के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करूंगा रेलवे ग्रुप डी और ntpc में जो इंपॉर्टेंट General Science के क्वेश्चंस हैं जो रिपीटेड कई बार आए हुए हैं। आपने थंबनेल में देखा भी होगा कि रिपीटेड कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं और ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसा होता है कि जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर आए होते हैं उसी से रिलेटेड क्वेश्चन नेक्स्ट ईयर पूछा जाता है। तो आज हम बात करेंगे इस वीडियो में General Science के 25 question very very important in optional section, यानी एमसीक्यू होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का ऑप्शन दिया गया है इसमें। यदि आप टिक करना चाहते हैं तो आप वीडियो पॉज करके आप आंसर टिक कर सकते हैं। यदि आप आंसर देखना चाहते हैं तो आप वीडियो कहीं फॉरवर्ड करिए। चलिए हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको ये पता है तो आप वीडियो पॉज कीजिए और आप इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। यदि आप सॉल्व कर लेते हैं तो बेटर होगा। पहला क्वेश्चन हमारा है कि हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है, यानी जो ध्वनि की स्पीड होती है इन एयर वो कितनी होती है। वो होती है, होती है 331, यानी 331 मीटर पर सेकंड होती है हवा में ध्वनि की गति। ये क्वेश्चन नंबर एक हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो स्वाद कलिकाएं होती हैं जीभ में हमारे, जिसे हम खट्टा महसूस कर पाते हैं, मीठा चेक कर सकते हैं हम, तीखा चेक कर सकते हैं हम, तो ये जो कणिकाएँ होती हैं वो सबसे ज़्यादा पुरुष में होती हैं एक्टिव, या महिला में सबसे ज़्यादा होती हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है B, option number B okay है, यानी महिलाओं में कणिकाएँ जो होती हैं वो ज़्यादा होती हैं एज कंपेरिजन टू पुरुष। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन जरूर याद रखिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, जो खसरा बीमारी है वो किस वजह से होती है। खसरा बीमारी जो होती है वो होती है रुबेला वायरस से, जो कि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको जरूर याद रखिएगा कि रुबेला वायरस से ही खसरा की बीमारी शुरू होती है। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं क्या है कि अनार का वानस्पतिक नेम क्या है, यानी पॉमग्रेनेट जो अनार यूज करते हैं हम, उसका जो वैज्ञानिक नेम है वो क्या होता है। उसका जो वैज्ञानिक नेम है, बहुत इंपॉर्टेंट नेम है ये, उसका नाम है पुनिका ग्रांटम, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन है, बट इस तरह से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं क्या है, यांत्रिक शक्ति, यांत्रिक शक्ति में कि जो एसआई मात्रक होता है उसका नाम क्या है। यांत्रिक शक्ति का एसआई मात्रक होता है watt. Very very important question, option number one is the okay. Question number six देखते हैं क्या है, स्त्री और पुरुष में सबसे ज़्यादा पलकें कौन छपाता है, यानी स्त्री ज़्यादा पलकें छपाती हैं या पुरुष ज़्यादा छपाते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये साइंस का क्वेश्चन है और बायोलॉजी क्वेश्चन है। इसमें सबसे ज़्यादा जो पलकें छपाती हैं वो छपाती हैं स्त्री, यानी स्त्री सबसे ज़्यादा पलकें छपाती हैं एज कंपेरिजन टू पुरुष।
क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या है कि मानव शरीर का जो सामान्य तापमान होता है वो कितना होता है यदि उसे केल्विन में आप मापते हैं। डिग्री में नहीं मापना है, फ़ारेनहाइट में नहीं मापना है, यहाँ अगर केल्विन में आप मापते हैं तो कितना होता है। मानव शरीर का जो सामान्य तापमान होता है वो होता है 310 kelvin. Option number one is the okay. Question number आठ, ओलरीकल्चर विज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? वो कौन सा प्रोडक्ट है या कौन सी ऐसी विधा है जिसके अंतर्गत ओलरी के अंतर्गत वो उसका अध्ययन किया जाता है? चना हुआ, मिट्टी, सब्जी के पेड़ या पानी। ऑप्शन नंबर सी सही है कि सब्जी के पेड़ का अध्ययन किया जाता है ओलरीकल्चर विज्ञान के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर नाइन, जब कोई व्यक्ति नेत्रदान करता है तो नेत्रदान का कौन सा भाग निकाला जाता है टू ट्रांसप्लांट अदर पर्सन, यानी दूसरे व्यक्ति में उसे लगाने के लिए क्या रक्तदान नेत्रदान में, नेत्रदान के समय में जो निकाला जाता है वो निकाला जाता है कार्निया, यानी कार्निया ही यूज की जाती है नेत्रदान देने में। Very very important. Question number ten, एक सामान्य व्यक्ति का तापमान फ़ारेनहाइट में कितना होता है? जब एक सामान्य व्यक्ति का जो तापमान होता है वो फ़ारेनहाइट में होता है 98.6, ये होता है फ़ारेनहाइट में। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कि लंबाई को मापने के लिए सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? जैसे मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, तो इस तरह से है होती है फर्मीमीटर। फर्मीमीटर जो मापने की इकाई है वो सबसे छोटी होती है, जो कि माइनस में होती है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पुदीना यानी मिंट, पुदीने का जो वानस्पतिक नेम है या वैज्ञानिक नेम है वो क्या है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर योर कॉम्पिटिटिव एग्जाम, क्योंकि इस तरह से जो क्वेश्चन है बहुत ही कम मिल पाते हैं। तो पुदीने का जो वैज्ञानिक नेम है उसका नाम होता है मेंथा। मेंथा होता है पुदीने का वैज्ञानिक नेम। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक किलोग्राम राशि का वजन कितना होता है यदि आप उसे न्यूटन में मापते हैं तो? जब आप न्यूटन में इसे मापते हैं उसकी वैल्यू कितनी होती है? वो होती है nine point eight. Very very important, nine point eight होती है न्यूटन यदि आप एक किलोग्राम को न्यूटन मापते हैं तो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कि टेलीफोन में कौन से नेटवर्क का प्रयोग किया जाता है? जब टेलीफोन के वायर, जब टेलीफोन के वायर कनेक्ट किए जाते हैं उसमें यूज किया जाता है वैन, वाइड एरिया नेटवर्क। इसका फुल फॉर्म होता है वाइड एरिया नेटवर्क। इसका उपयोग किया जाता है टेलीफोन के नेटवर्क को बिछाने के लिए, यूज करने के लिए। रेशम के जो कीट होते हैं उनको पालने के लिए सबसे अच्छा उपयोगी वृक्ष कौन सा यानी ट्री कौन सा होता है जिसमें रेशम के कीट को पाला जा सकता है आसानी से, वो वृक्ष होते हैं सहतूत के। ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस विज्ञान, किस बीमारी के कारण मनुष्य का खून कटने के बाद जल्दी नहीं जमता है? यदि किसी व्यक्ति को ब्लेड से कट जाता है या किसी कारणवश कट जाता है तो उस व्यक्ति को कौन सी बीमारी होती है जिसका खून जल्दी नहीं जमता है? वो होती है हीमोफीलिया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हीमोफीलिया बीमारी के अंतर्गत व्यक्ति को अगर कट जाता है कहीं पे तो ब्लड जल्दी रुकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं क्या है कि मानव शरीर की जो आहार नली होती है उस नली की लंबाई लगभग कितने मीटर होती है एक सामान्य मनुष्य की? वो होती है एट टू टेन मीटर। ये एक एग्जैक्ट अराउंड फिगर है, यह एग्जाम में पूछा जाता है। पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या होता है? पृष्ठ तनाव का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है न्यूटन प्रति metre. Very very important question number eighteen का सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं क्या है कि गुप्त ऊष्मा का एसआई मात्रक क्या होता है? गुप्त ऊष्मा का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है joule per kilogram. Option number one is the okay. Question number twenty कि दाब बढ़ाने पर क्वथनांक घटता है या बढ़ता है? जब आप दाब बढ़ाते हैं तो क्वथनांक क्या होता है? बढ़ जाता है। दाब का एसआई मात्रक होता है क्या, आपको बताना है। इसका जो आंसर है वो होता है pascal. Option number C is the okay. Question number twenty two, heater जो गर्म करता है, चाहे आप रूम गर्म करें या खाना बनाते हैं, उसमें जो वायर या तार लगा होता है जो गर्म करता है वो किसका होता है? वो होता है नाइक्रोम का। Very very important question. Question number twenty three, फल जब पक जाता है, पकने के बाद जो मीठा लगने लगता है तो मीठा किस वजह से लगता है, उसका रीजन क्या है? वो होता है फ्रक्टोज। फ्रक्टोज की वजह से फल पकने के बाद मीठे लगते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, तरबूज जो आप यूज करते हैं गर्मियों में, तरबूज का जो वैज्ञानिक या वानस्पतिक नेम है उसको क्या कहते हैं? तरबूज का वानस्पतिक नेम है Citrullus vulgaris. Very very important question, ये साइंस का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं क्या है, उस विज्ञान का क्या नाम है जिसके अंदर कीड़ों का अध्ययन किया जाता है? जो कीट पतंगे होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है कि कौन से कीट हार्मफुल हैं और कौन से यूजफुल हैं, उसका उपयोग किया जाता है, उसमें रिसर्च किया जाता है इस विज्ञान के अंतर्गत। वो कौन सा विज्ञान है? वह एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी के अंतर्गत कीटों का अध्ययन किया जाता है, उनके विकास के बारे में, उनके नुकसान क्या रहते हैं उनकी वजह से, इन सभी के बारे में चर्चा। तो ये थे 25 क्वेश्चन ऐसे हैं जो क्वेश्चन प्रीवियस कई ईयर्स से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए थे। यदि आप सभी को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, और यदि आप नए हैं इस चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह से वीडियो डेली मिलता रहे। और मुझे और मेरी टीम को प्रोत्साहन देने के लिए केवल आप इस वीडियो को देखने के बाद लाइक कीजिए और इस वीडियो को फॉरवर्ड कर दीजिए व्हाट्सएप या किसी अदर ग्रुप पे। Thank you for watching.